Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths. जहां अपलोड करता हूं BSc mathematics, physics and IIT JAM mathematics से related video lectures, solid state physics, BSc से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स हैं आप हमारे प्लेलिस्ट यूट्यूब चैनल पे जाके प्लेलिस्ट जो है उसमें सारा देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है Bsc Physics पोर्शन में। इससे पहले के जितने भी वीडियोस हैं आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके जरूर देखें, क्योंकि वो कॉन्सेप्ट अगर आपको अच्छे से क्लियर होंगे तो हम यहाँ पे बात करने वाले हैं इसमें मिलर इंडाइसेस की प्रैक्टिस क्वेश्चन के बारे में। मिलर इंडाइसेस का वीडियो का लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देखें या फिर आई टैब पे क्लिक करके उस वीडियो को जरूर देखें, ताकि आपको पता चलेगा कि मिलर इंडाइसेस होते क्या हैं, हम इनका यूज क्यों करते हैं, कहाँ करते हैं, कैसे करते हैं, और इनका स्टेप भी आपको वहां पे पता चल जाएगा कैसे फाइंड करते हैं। वहां पे मैंने एक दो क्वेश्चन करवाए हैं, बट इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन के बारे में, और बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो प्लेन होते हैं उन प्लेन का मिलर इंडाइसेस हम यहाँ पे फाइंड करेंगे, और वापस भी बताऊंगा कि मिलर इंडाइसेस से प्लेन कैसे फाइंड करते हैं। ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे स्टेप के बारे में। स्टेप क्या होता है? पहला स्टेप ये होता है कि represent A vector, B vector, C vector on the axis of the crystal. कोई भी क्रिस्टल आपको सबसे पहले गिवन होता है तो आप ओ एक्स जो है यानी कि एक्स एक्सिस जो है उसको ए वेक्टर से डिनोट करेंगे, ओ वाई एक्सिस है उसको आप बी वेक्टर से डिनोट करेंगे, एंड ओ जेड क्रिस्टल है उसको आप सी वेक्टर से डिनोट करेंगे। ये थ्री डी है। ठीक है, आगे बात करते हैं find the intercept, intercept of the plane on axis, यानी कि find the intercept of the plane on axis. आपको क्या करना है, एक्सिस पे कहां पे इंटरसेप्ट, फॉर एग्जांपल ये टू डी है, ये एक्स एंड वाई है, एक लाइन क्रॉस कर रही है, ये यहां पे कट कर रही है, यहाँ पे कट कर रही है, तो यार इसका कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, एक्स कॉमा जीरो, इसका कोऑर्डिनेट जीरो कॉमा वाई हो जाएगा, मतलब ये इसके इंटरसेक्शन हो जाएगा, एक एक्स हो जाएगा एक वाई हो जाएगा। इसको हम क्या कहते हैं, इंटरसेप्ट फॉर्म कहते हैं। तो आपको वो इंटरसेप्ट निकालना है सबसे पहले। ठीक है, उसके बाद में क्या करना है, उसके कॉफिशिएंट्स को लिखना है। ठीक है, मान लो यहाँ पे वो लाइन जो है, मान लो ये लाइन जो है वो यहाँ पे थ्री वाई पे कट कर रही है और यहाँ पे टू एक्स पे कट कर रही है, कॉफिशिएंट्स आपको लेना है थ्री एंड टू, इनका रेसिप्रोकल करना है one by three, one by two, इनका रेंज एलसीएम लेना है, सिक्स आ रहा है, सिक्स में टू का डिवाइड करेंगे तो भैया टू आ जाएगा, सिक्स में टू का डिवाइड करेंगे थ्री आ जाएगा, ये इसके मिलर इंडाइसेस हो जाएंगे। ऐसे आपको मिलर इंडाइसेस फाइंड करना है। ये तो मैंने टू डी के लिए एग्जाम्पल बताया, बट हम यहाँ पे थ्री डी के लिए काम करेंगे। ठीक है, वही मैंने लिखा है यहाँ पे take LCM to make integer number, integer number बनाने के लिए एलसीएम। दूसरा एक ध्यान रखें यहाँ पे, नेगेटिव नंबर्स जो होते हैं, नेगेटिव नंबर्स उनको कभी भी मिलर इंडाइसेस में नेगेटिव नहीं लिखते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपके पास में minus one, minus two and zero आ जाता है तो यार उसको वन बार टू बार जीरो लिखेंगे, ये बार लगाता है, कभी भी इसमें मिलर इंडाइसेस में नेगेटिव नहीं लिखा जाता है। आगे बढ़ते हैं, हम ये वन बाय वन एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं और उनका मिलर इंडाइसेस यहाँ पे हम फाइंड करने की कोशिश करते हैं।
सबसे पहले बात करते हैं इस एग्जाम्पल के बारे में। आपके सामने एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करते हैं। अब देखो एक्सिस की अगर मैं बात करूंगा तो मैं हमेशा इसको जेड एक्सिस लूंगा, इसको वाई एक्सिस लूंगा और इसको एक्स एक्सिस लूंगा। तो बात ये आती है कि हमको ये देखना है कि प्लेन कौन से एक्सिस को कहां पे कट कर रहा है। दूसरा, ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं ये एक यूनिट सेल का स्ट्रक्चर है। यूनिट सेल का स्ट्रक्चर है, क्या मतलब हुआ कि ये जो लेंथ है वो कितनी है, वन है। हमेशा क्या लेना है इसको, वन लेना है। वन मतलब यूनिट लेना है। क्या लेना है इसको, हमने क्या लिया, यूनिट लेंथ लिया। ये यूनिट लेंथ होती है, ठीक है। अब देखो ये यहाँ पे कट कर रहा है और यहाँ पे कट कर रहा है, जेड को ये कहीं कट नहीं कर रहा है, क्योंकि ये क्रिस्टल का क्या है, डायगोनल प्लेन है। कौन सा प्लेन है, डायगोनल प्लेन है। तो भैया ये कहाँ कट कर रहा है, इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ए वेक्टर से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये कहाँ रिप्रेजेंट कट कर रहा है, ए पे कट कर रहा है। ये कहाँ पे कट कर रहा है, बी पे कट कर रहा है, सी पे कहीं कट नहीं कर रहा है, मतलब जीरो सी हो जाएगा। इसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, सी से करते हैं, इसको बी वेक्टर से डिनोट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इंटरसेप्ट लिखना है। क्या लिखोगे, वन ए, फिर क्या लिखोगे, वन बी, फिर क्या लिखोगे, जीरो सी, ठीक है, लिख दिया। उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई करेंगे। अब ये प्लेन कैसा है, देखो ये प्लेन कौन सा, इस प्लेन के कोऑर्डिनेट की मैं बात करता हूँ, इसका प्लेन कैसे रिप्रेजेंट करता है पहले वो समझ लेते हैं। प्लेन कैसे रिप्रेजेंट करता है, प्लेन रिप्रेजेंट करने का तरीका ये होता है, इधर वन है, इधर वन है, जेड पे जीरो है, तो एक्स पे वन है, वाई पे वन है, जेड पे जीरो है, तो ये होता है प्लेन। ये क्या होता है, प्लेन होता है। अब इस प्लेन का मिलर इंडाइसेस निकालेंगे अपन, ठीक है। अब ये हो गया हमारे पास में। यहां से क्या करना है, अपने को वैल्यू फाइंड करना है, तो वैल्यू फाइंड कर लेंगे यहाँ से, इसकी वैल्यू हम यहाँ से निकाल लेंगे। इसकी वैल्यू निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, अब कॉफिशिएंट लो आप, इनका कॉफिशिएंट ले लिया, इनका रेसिप्रोकल कर दो, इनका रेसिप्रोकल कर देंगे वन अपॉन वन, ये हो जाएगा अगेन वन अपॉन वन, ये हो जाएगा वन बाई जीरो। तो यार ये तो आपको वन मिल गया, ये वन मिल गया, ये इनफाइनाइट मिल गया, यहाँ पे वन अपॉन जीरो क्या हो गया, इनफाइनाइट हो गया। मतलब ये क्या मिल गया आपको, इसका मिलर इंडाइसेस मिल गया। क्या मिल गया आपको यहाँ पे, इनका मिलर इंडाइसेस मिल गया। ये ऐसे मिलर इंडाइसेस निकालता है। नेक्स्ट एक और देखते हैं, यहाँ पे भी ये क्या डायगोनल है, डायगोनल पर ये कहाँ कट कर रहा है, ये कट कर रहा है जेड पे एंड एक्स पे कट कर रहा है, एक्स पे ए पे कट कर रहा है, यहाँ पे सी पे कट कर रहा है, बी यहाँ पे कहीं कट नहीं कर रहा है। तो इसका प्लेन का जो कोऑर्डिनेट आएगा वो क्या आएगा, वन जीरो वन हो जाएगा। मिलर इंडाइसेस की बात करते हैं, ये वन जीरो वन जो है वो लिखो आप यहाँ पे, वन जीरो वन यहाँ पे आ जाएगा वन बाई वन, ये हो जाएगा वन बाई जीरो, यहाँ पे लिखेंगे वन बाई जीरो और यहाँ हो जाएगा वन बाई वन। तो क्या मतलब हुआ, वन इनफाइनाइट वन हो जाएगा, ये इसका मिलर इंडाइसेस हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं, it is very easy, okay. अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखना क्या होता है। एक्चुअली जब हम यहाँ पे इस प्लेन के बारे में डिस्कस करते हैं तो इस प्लेन में हम इस लेंथ को क्या लेते हैं, इस वाली लेंथ को वन लेते हैं। इसके मिडल पॉइंट पे है ये, कहाँ पे है ये, इसके मिडल पॉइंट पे है। अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये इसके मिडिल पॉइंट पे है। तो ये वाली डिस्टेंस वन है और ये इसके मिड पॉइंट में मतलब इस यहाँ के वाले के कोऑर्डिनेट कितना हो जाएगा, इंटरसेक्ट कितना हो जाएगा, वन बाई टू होगा। अब देखना एक बात यहाँ पे, ये only and only X axis को कट कर रहा है, वाई को जेड को कहीं से भी कट नहीं कर रहा, उसके साथ में इंटरसेप्ट ही नहीं बना रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, one by two, one by two A, zero B and zero C हो जाएगा। तो मिलर इंडाइसिस जो होगा इसका रेसिप्रोकल करेंगे one by two zero zero, तो ये हो जाएगा, यहाँ से रेसिप्रोकल करेंगे two, one by zero, one by zero, इसका मिलर इंडाइसिस आ जाएगा टू, इनफाइनाइट इनफाइनाइट, ये इसका मिलर इंडाइसिस हो जाएगा। इस टाइप से हम इसके मिलर इंडाइसिस को लिखते हैं। आगे बढ़ते हैं, एक और प्लेन हम यहाँ पे लेते हैं। अब ये जो प्लेन है आप ये देखो कट कहाँ कर रहा है, जेड एक्सिस पे कट कर रहा है, सी पे कट कर रहा है और बी पे कट कर रहा है, एक्स पे कहीं कट नहीं कर रहा है। प्लेन का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, प्लेन का कोऑर्डिनेट हो जाएगा ज़ीरो वन वन। इसका अगर आप निकालेंगे, डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं अब तो, रेसिप्रोकल करो वन बाई जीरो या one by one, one by one, तो यार ये क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट वन एंड वन, ये इसका क्या हो जाएगा, मिलर इंडाइसिस हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम यहाँ पे एक और प्लेन के बारे में देखते हैं। अब आप देखो इस प्लेन में आप खुद देख सकते हैं, यहाँ पे वन पे कट कर रहा है, सी पे कट कर रहा है, इधर ए पे कट कर रहा है, इधर बी पे कट कर रहा है, तो भैया वन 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 हो जाएगा। ये प्लेन क्या हो जाएगा, वन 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 हो जाएगा। ये जो प्लेन है वन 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 है, मतलब इसका मिलर इंडाइसिस भी क्या आएगा, वन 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 आएगा। रेसिप्रोकल कर दो वन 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 का, वन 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 का रेसिप्रोकल करेंगे तो आपको वन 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 मिलेगा। तो इस टाइप से हम मिलर इंडाइसिस के क्वेश्चन को यहाँ पे फाइंड करते हैं। बिल्कुल इजीली आप कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम यहाँ पे, ये जो प्लेन है इसका अगर आपको निकालना, अब देखना यहाँ पे थोड़ा सा कुछ क्वेश्चन चेंज हुआ। ये है एक्स एक्सिस, तो यार इसके पीछे क्या होगा, माइनस एक्स होगा। ये है वाई एक्सिस, इसके पीछे माइनस वाई होगा, और ये जेड है, इसको हम ए से रिप्रेजेंट करते हैं। ये कट कहाँ कर रहा है प्लेन, माइनस एक्स के यूनिट पे कट कर रहा है। कहाँ कट कर रहा है, माइनस एक्स के यूनिट पे कट कर रहा है, मतलब ये माइनस वन होगा, या फिर माइनस वन ए लिखेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस वन ए। फिर जेड और इनको कहाँ कट कर रहा है, कहीं पे कट नहीं कर रहा, तो ये हो जाएगा जीरो बी जीरो सी, तो क्या हो जाएगा minus one zero zero, reciprocal कर दो इसका, माइनस वन अपॉन वन, ठीक है, इसका रेसिप्रोकल करो वन अपॉन जीरो, इसका करो वन अपॉन जीरो, तो ये क्या हो जाएगा माइनस वन, ये हो जाएगा इनफाइनाइट और इनफाइनाइट। मैंने कहा था जहां पे भी माइनस आता है मिलर इंडाइसिस में उसको बाहर लगाते तो मिलर इंडाइसिस क्या हो जाएगा, इसका मिलर इंडाइसिस हो जाएगा यहाँ से वन बार इनफाइनाइट इनफाइनाइट, क्या हो जाएगा वन बार इनफाइनाइट इनफाइनाइट, ये हो जाएगा इसका प्लेन का मिलर इंडाइसिस। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे एक और देखते हैं।
ये वाला जो है वो क्या है, ये ये जो एक्सिस है आपके पास में वो एक्स एक्सिस है, ये वाली वाई एक्सिस है। अगर हम बात करें इस एक्सिस के बारे में तो ये देखो आप यहाँ पे कौन सी एक्सिस है, ये ये वाली एक्सिस है माइनस वाई एक्सिस, मतलब ये कहाँ कट कर रहा है, माइनस वाई एक्सिस और एक एक्स एक्सिस पे कट कर रहा है और कहीं कट नहीं कर रहा है। तो एक तो ए पे कट करेगा और एक माइनस बी पे कट करेगा, जेड पे ये कट कर ही नहीं रहा है। इस प्लेन का कोऑर्डिनेट हो जाएगा वन माइनस वन ज़ीरो, ये प्लेन का कोऑर्डिनेट इस टाइप से लिखेंगे ना, प्लेन का रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा one minus one and zero. इससे हम मिलर इंडाइसेस निकाल सकते हैं। रेसिप्रोकल करेंगे वन का रेसिप्रोकल वन, माइनस वन का रेसिप्रोकल माइनस वन और उसको लिखेंगे वन बार, ज़ीरो का रेसिप्रोकल इनफाइनाइट, ये इसके मिलर इंडाइसेस हो जाएँगे। और देखते ही आप क्वेश्चन को बिल्कुल इजीली कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस प्लेन के बारे में। इस प्लेन को भी आप बिल्कुल देखते ही कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? ये वाला जो एक्सिस है, ये एक्सिस माइनस ऑफ़ जेड है, ये एक्सिस एक्स एक्सिस है, ये एक्स पे और जेड पे कट कर रहा है, तो इसका प्लेन क्या हो जाएगा, इसका प्लेन हो जाएगा वन ज़ीरो माइनस वन, ठीक है, ये इसको जाएगा इसका प्लेन, मतलब ये हो जाएगा वन ज़ीरो माइनस वन। मतलब अगर इसके इंटरसेप्ट की बात करें तो इसको हम ए वेक्टर से डिनोट करते हैं, इसको सी वेक्टर से, और ये वाई है तो इसको बी वेक्टर से, तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये हो जाएगा one A zero B and minus one C. तो रेसिप्रोकल कर दो भैया इनके कॉफिशिएंट का, रेसिप्रोकल करेंगे वन का रेसिप्रोकल वन, यहाँ पे इनफाइनाइट आ जाएगा और यहाँ पे वन बार आ जाएगा, तो ये हो जाएँगे इसके मिलर इंडाइसेस, ठीक है। ये वाला जो है इसके कोऑर्डिनेट आप, इसका मिलर इंडाइसेस आप हमारे को कमेंट बॉक्स में करके बताएँगे कि इसका आंसर क्या आ रहा है। मैं आपको इसके प्लेन के कोऑर्डिनेट बता देता हूं। ये हो जाएगा सी, ये हो जाएगा वन बाई टू बी और ये हो जाएगा आपके पास में वन ए, यानी कि प्लेन जो बन रहा है वो प्लेन क्या बनेगा यहाँ पे, वो प्लेन बन रहा है one A one by two B and C, ये प्लेन बन रहा है। तो इसके आप मिलर इंडाइसेस क्या आएँगे वो आप कमेंट बॉक्स में हमको जरूर बताइएगा, क्योंकि अब आप ऐसे क्वेश्चंस को ऑरली सॉल्व कर सकते हैं। I hope आपको जितने भी क्वेश्चंस है वो अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, यानी कि आपको one, one by two and one का आपको एक मिलर इंडाइसेस फाइंड करके बताना है। So thanks for watching my video, keep watching MS Maths. इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you, bye bye.